नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है budget से पहले मार्केट एनालिसिस को लेके। कैसा रहेगा budget? चलो कोशिश करते हैं हम भी डिस्कस करने की। सब लोग डिस्कस कर रहे हैं कि budget में ये होगा, budget में वो होगा। budget एक बहुत ही कॉन्फिडेंशियल चीज है जो किसी को नहीं मालूम होती क्या होगा। बट अगर बाजार की चाल को देखने की कोशिश करें, बाजार को समझने की कोशिश करें, कौन से सेक्टर में ऐसा खेल बनता दिखाई दिया या कौन से सेक्टर ने बॉटम बना लिया budget से पहले, तो क्या उस सेक्टर में कुछ तेजी आ सकती है? क्या उस सेक्टर को लेके budget में कुछ अनाउंसमेंट हो सकती है? बड़ा इंटरेस्टिंग है। ये मेरा अपना एनालिसिस आपसे शेयर कर रहा हूं, अपनी एनालिसिस करके ही ट्रेड लीजिएगा। मैं कोई budget पिक की बात नहीं कर रहा हूं इस वीडियो के अंदर में, बट हाँ, हम ये देखने की कोशिश कर सकते हैं क्या हमारी प्रेडिक्शन, क्या हमारी कैलकुलेशन, क्या हमारी एनालिसिस कल budget से मैच हो सकती है। बड़ा इंटरेस्टिंग रहेगा इस। मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है इस वीडियो को पूरा देखिएगा, अंत तक देखिएगा। इसमें निफ्टी, बैंक निफ्टी के एनालिसिस तो करने की कोशिश करेंगे, जो बेकार है करना कि कल बाजार कहां तक के लेवल छू सकता है, करना नहीं चाहिए हमको, क्योंकि budget कुछ भी हो सकता है। budget में कुछ ब्लास्ट भी हो सकता है, budget में कुछ सरप्राइजिंग पैकेजेस भी हो सकते हैं, सब गवर्नमेंट के हाथ में। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जब कल budget पेश करेंगी तब पता लगेगा असली खेल क्या है। बट थोड़ा सा अनुमान, थोड़ी सी कैलकुलेशन आज करके देखते हैं कि budget में होने वाला क्या है, कौन से सेक्टर को थोड़ा सा रुझान मिल सकता है, वेटेज मिल सकती है, कौन से सेक्टर के शेयर्स आगे जा सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Vipul Kaushik, आपका दोस्त, आपका स्वागत करता हूं आप ही के अपने YouTube channel stock market today पे। दोस्तों अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को हिट रखिए ताकि हम रोज मिल सकें, किसी न किसी वीडियो के माध्यम से कुछ लर्निंग कर सके, stock market को आसानी से समझ सके। चलिए देखते हैं बाजार आज कैसा रहा, कल कैसा रह सकता है। मैं आपको काफी टाइम से एक हिंट देने की कोशिश कर रहा हूं। जो लास्ट वीडियो में मैंने IT के ऊपर आपको डिस्कशन करने की कोशिश की थी, IT में क्या बॉटम बन रहा है, क्या IT ने वाकई बॉटम बना दिया। गाइस सबसे पहले IT को हम देखने की कोशिश करेंगे, फिर देखेंगे कौन से सेक्टर से हमें शेयर्स मिल सकते हैं, कल कौन से शेयर्स के ऊपर नजर डालनी चाहिए, ये आपके ऊपर छोड़ूंगा, पर मैं सेक्टर आपको बताने की कोशिश करूंगा जो मुझे लगता है, ठीक है। चलिए देखते हैं, पहले निफ्टी का हाल देखते हैं, निफ्टी कैसी रही आज। निफ्टी का अगर चार्ट हम देखने की कोशिश करें तो ये निफ्टी का चार्ट आपके सामने खुल रहा है, खुल जाने दीजिए। और ये चार्ट हमारे सामने थोड़ा सेटअप सही कर लेते हैं। गाइस ये लेवल मैंने आपको उस दिन भी मार्क किए थे, अगर आपको पता होता ये लेवल बहुत ही क्लियरली आपके लिए मार्क किए थे। और यहीं से बाजार ने 17,000 के लेवल को बाजार ने बहुत ही बढ़िया तरीके से रिस्पेक्ट किया है। और आज बाजार का जो हाई रहा वो रहा 17,409, मतलब 17,424 जो मेरा आंकड़ा है 17,424 के ऊपर नहीं गया। आपको वहां सेलिंग प्रेशर देखने को मिला, थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली, क्योंकि लोग थोड़े से सेफ रहने की कोशिश कर रहे होंगे। गाइस बड़ा इंटरेस्टिंग होगा, दो लेवल आपको देता हूं अभी से। 17,424 तो बहुत ही नजदीक का लेवल है, जो मेजर लेवल है जिसके ऊपर हमने पिछले पूरे महीने पूरे महीने आपसे डिस्कशन की थी, वो है 17,500 छप्पन, इसको अपने दिमाग में बैठा लीजिए। 17,556 के ऊपर बाजार जैसे ही चलेगा बाजार अपने बुल रन में वापस से आ जाएगा। एक चीज समझ लीजिए, budget जब आता है, budget वाले दिन की जो तेजी या मंदी होती है वो टेम्परेरी होती है। budget को एनालिसिस किया जाता है, budget को समझा जाता है, जो विशेषज्ञ होते हैं विश्लेषण करने की कोशिश करते हैं, देखते हैं budget में क्या आया। बाद में भी कुछ हिस्से budget के पेश होते हैं। पूरे जो टेलीविजन पे budget ब्रॉडकास्ट होता है वो उसमें सब चीजें नहीं निकल के आती, कुछ चीजें सरकार बाद में भी मीडिया के सामने रखती है, तो वो सब चीजें एनालिसिस करने के बाद ही समझ में आएगा क्या होने वाला है। तो आपको एक मैंने बहुत पुरानी मेरी एक वीडियो हुआ करती थी जो मैंने कभी कर्नाटका इलेक्शंस के टाइम पे मैंने आपको एक एनालिसिस करके दिया था कि मुझे आ, मैंने जो पीछे अभी तक देखा है वो ऐसा रहा है कि अगर budget से एक महीने पहले का जो रुझान बाजार में रहता है, budget के एक महीने बाद तक उसका ऑपोजिट देखने को मिलता है। तो अगर मान लीजिए budget से एक महीने पहले अगर आप बाजार बेयरिश देख रहे थे तो बाजार बुलिश हो जाता है। मालूम नहीं होगा नहीं होगा, एक तुक्का मारने वाली बात है, कैलकुलेशन करने वाली बात है, एक एंटिसिपेशन करने वाली बात है, ऐसा होता है। चलिए 17,556 के की लेवल को दिमाग में रखिएगा। अगर 17,556 पार होता है तो बाजार वाकई तेजी में बैठ जाएगा, क्योंकि budget में कुछ बहुत ही सरप्राइज एलिमेंट हो सकते हैं। देखते हैं आज कौन से सेक्टर्स, गाइस इसमें निफ्टी बैंक निफ्टी के लेवल्स को ना देखे तो ज्यादा बेटर है, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। बट कौन से ऐसे सेक्टर हैं जिनमें बॉटम बनता दिखाई दे रहा है, बन गया है या बनने वाला है, चलिए देख लेते हैं। हम चलते हैं हमारे इंडाइसिस के ऊपर में। मैंने आपको लास्ट टाइम में डिस्कशन की थी, ये हमारे सभी वो इंडाइसिस हैं। निफ्टी बैंक एक इंडाइसिस है, मेटल एक इंडाइसिस है, रियलिटी एक इंडाइसिस है, IT का एक इंडाइसिस है, इंफ्रा है, एफएमसीजी है, फार्मा, और भी बहुत सारे हैं। बट जो मेन पिलर्स है वो मैंने आपके सामने रख के रखे हैं, ठीक है। यहाँ पे अगर देखने की कोशिश की जाए गाइस, तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, देखिए अगर निफ्टी बैंक को देखा जाए, निफ्टी मेटल को देखा जाए, रियलिटी सबसे ज्यादा कौन बढ़ा, सबसे ज्यादा आज खरीदारी किसमें देखने को मिल रही है? निफ्टी रियलिटी 3% बढ़ा, निफ्टी आईटी 3% बढ़ा, निफ्टी इंफ्रा ऑलमोस्ट डेढ़ परसेंट, निफ्टी फार्मा ऑलमोस्ट डेढ़ परसेंट। हेल्थ को लेके सरकार कुछ नई योजनाएं बना सकती है, कुछ अनाउंसमेंट कर सकती है। जी हाँ, हेल्थ हो सकता है, क्योंकि कोविड ने, ओमिक्रॉन ने और डेल्टा ने, बहुत सारे वेरिएंट ने बड़ी तबाही मचाई, लोगों को बड़ा परेशान किया। लोग ऐसा समय कभी ना देखे, ईश्वर से मैं कामना करता हूं और हम लोग बिल्कुल आने वाला समय हम लोगों के लिए बहुत अच्छा हो। अब कोई बीमारी, कोई वायरस हम लोगों को अटैक ना करे, ना इकोनॉमी को ना हमारी हेल्थ को। बट सरकार चौकन्नी होगी, सरकार अपनी तैयारी करके देखेगी, तो हेल्थ के लिए, हेल्थ सेक्टर को लेके, हेल्थ एंड हाइजीन को लेके अनाउंसमेंट्स हो सकती हैं। तो फार्मा में आपको तेजी बनती दिखी। मैंने आपको बार बार कहा है, इंफ्रा और रियलिटी के अंदर एक तेजी बन सकती है अगले 7 से 8 साल के लिए। मैं आपको पहले भी कुछ वीडियोस में कह चुका हूं, ये मेरा हिंट है।
ये मेरा एनालिसिस है, क्योंकि रियलिटी और इंफ्रा जो सेक्टर है वो काफी टाइम से ठप बैठा हुआ था, ठंडा बैठा हुआ था। कम से कम 12 साल, 2012 से अगर देख के बैठे तो 10 साल की मंदी होगी। 10 साल की मंदी से रियल एस्टेट सेक्टर बाहर आने की कोशिश कर रहा है। तो यहां पे सरकार कुछ ऐसे कदम उठा सकती है, कोई ऐसी अनाउंसमेंट हो सकती है, हो सकती है, मुझे मालूम नहीं है, जो शायद रियलिटी और इंफ्रा को लेके, इंफ्रा तो एक अलग से सेगमेंट हो जाएगा, रियलिटी को लेकर कुछ अनाउंसमेंट हो सकती है। वहां आपको एक अच्छा खासा 3% का एक दिन पहले, budget से पहले आपको एक तेजी दिखाई दे रही है। दूसरी तेजी इंफ्रा में दिखाई दी। इंफ्रा में क्यों तेजी दिखाई दे रही है? क्योंकि सरकार हमेशा चाहेगी पूरे देश की तरक्की, make in India, made in India के ऊपर हमेशा फोकस रहता है। वो तभी संभव है जब हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर पॉसिबल हो, इंफ्रास्ट्रक्चर आसान हो, बहुत ही बढ़िया हो, सड़कें सुगम हो, कनेक्टिविटी शानदार हो। जो अंग्रेजों के जमाने की रेलवे लाइंस पे हम आज तक रेल चला रहे हैं, ट्रेन चला रहे हैं, उसके अलावा ट्रेन नेटवर्क को बढ़ाने की बातें हो सकती हैं। नॉर्थ ईस्ट, ईस्ट, वेस्ट, जो जो कनेक्टिविटी से बाहर है उन सब चीजों को कनेक्ट करने की बात हमेशा सरकार करती रही है। तो ये एक पॉसिबिलिटी हो सकती है। हमारे नितिन गडकरी जी ने बहुत शानदार इंफ्रा में काम किया है, उनकी और भी बहुत सारी योजनाएं हो सकती है, उनसे डिस्कशन किया ही होगा कि अगर देश को तरक्की के रास्ते पर लेके जाना है तो सड़क को तो, यातायात को तो सही करना ही पड़ेगा। तो इंफ्रा, इंफ्रा में लॉजिस्टिक्स भी आ जाएगा, सड़कें भी आ जाएंगी, पुल भी आ जाएंगे, डैम भी आ जाएंगे, सभी चीजें आ जाएंगी। तो इंफ्रा सेक्टर के शेयर्स को ढूंढने की कोशिश कीजिए, ये वो एक चीज हो सकती है। और रियल एस्टेट के सेक्टर से जुड़ा हुआ एक शेयर मैंने आपको एक हिंट दी थी बहुत पहले, एनबीसीसी कुछ दिन पहले, ये इस शेयर के ऊपर नजर बना के रखिए क्योंकि ये एक बेनिफिशियरी हो सकता है। क्योंकि अगर रियल एस्टेट के पुराने पेंडिंग प्रोजेक्ट्स को अगर पूरा करने की जिम्मेदारी सरकार अगर उठाती है तो वो जिम्मेदारी एनबीसीसी को ही दी जाएगी, जैसा पहले भी आम्रपाली के कुछ प्रोजेक्ट्स को उठाने के लिए एनबीसीसी को दी गई है। तो अगर ऐसा होता है, जैसे यूनिटेक की कुछ यूनिट्स हो सकती हैं या और भी बहुत सारे जो लोकल डेवलपर्स थे जो नहीं बना पाए थे, जिनके प्रोजेक्ट्स अधर में अटक गए थे, बट पब्लिक अटकी हुई है। हम चाइना नहीं है, हम हिंदुस्तान है। हम हमेशा से, हमारी सरकारें, चाहे कोई भी सरकार रही हो, चाहे कांग्रेस रही हो, चाहे बीजेपी रही हो, हमारे देश की जनता का हमेशा से भला सोचती आई और सोचती ही रहेगी। तो रियल एस्टेट में लोगों को पैसा बर्बाद नहीं करने देंगे, उनके पुराने पेंडिंग प्रोजेक्ट्स के ऊपर पक्का सरकार कोई ना कोई कदम उठाने वाली है। ये मुझे निफ्टी रियल्टी के इंडेक्स से साफ साफ दिखाई दे रहा है। और इंटरेस्टिंग, मेरा फेवरेट निफ्टी आईटी, चलिए इसको देख लेते हैं। निफ्टी आईटी को मैंने आपको याद होगा, मैंने बहुत ही क्लियरली इसके ऊपर आपको आरएसआई प्लॉट की थी, है ना। आरएसआई मुझे एक कमेंट सेक्शन में कमेंट भी आया था जो बहुत ही बढ़िया मुझे कमेंट लगा कि ये बहुत ही इंटरेस्टिंग लगा था आरएसआई को वहां पे लगाना। और देखिए ब्रिलियंट, ब्रिलियंट आरएसआई ने, हमारी आरएसआई ने काम किया और ये बिल्कुल एग्जैक्टली मैंने आपको कहा था ये 34,000 के लेवल को क्रॉस करने के बाद में जैसे ही निफ्टी आईटी 34,000 को क्रॉस करेगी 36,000 की तरफ वो चल पड़ेगी। तो ये बॉटम बनता दिखाई दे रहा क्योंकि ऑलमोस्ट 40,000 से गिरते गिरते 33,000 के आसपास का एक बॉटम बन चुका था। तो ये बॉटम के रिवर्सल की तैयारी यहाँ पे होती दिखाई देती है, इसके ऊपर एक ब्रेकआउट हो सकता है। जी हाँ, आईटी सेक्टर में एक रिवर्सल की तैयारी दिखाई देती है। और यहाँ पे अगर हम फिर से अगर अपना आरएसआई लगाने की कोशिश करें, जो शायद ही बहुत कम लोग इसमें इस्तेमाल करते होंगे। चलिए देख लेते हैं रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स हमारे यहाँ पे क्या कहता है। जी हाँ, देखिए, very nice, this is this is what we are talking about guys, this is what we are exactly talking about. Look at this point, ये ये पॉइंट देखिए, this is the support for Nifty IT and this has crossed over this point now. तो this is the stop loss guys. तो मेरे हिसाब से यहाँ पे स्टॉप लॉस लगा के आप यहाँ से निफ्टी में पोजीशंस बना सकते हैं, निफ्टी आईटी में पोजीशंस बना सकते हैं, निफ्टी आईटी के शेयर्स में पोजीशंस बना सकते हैं। और यहाँ पे अगर देखने की कोशिश करें तो क्या निफ्टी आईटी के सभी शेयर्स में कोई खेल दिखाई दिया है? जी हाँ, खेल दिखाई दिया ही होगा, इसमें कोई शक ही नहीं है, क्योंकि निफ्टी आईटी किससे बनी है? निफ्टी आईटी बनती है टीसीएस से। देखिए टीसीएस में एक रिवर्सल, एक्सेलेंट, बिल्कुल। फिर हमारा अगर एचसीएल टेक में हम देखने की कोशिश करें तो एचसीएल टेक में एक रिवर्सल, बिल्कुल सेम पैटर्न, बिल्कुल सेम पैटर्न है, कोई डिफरेंस नहीं है इसके अंदर में। इन्फोसिस की बात करें, इन्फोसिस में भी बिल्कुल same pattern, same chart pattern, क्योंकि निफ्टी आईटी क्या है, this is the indices for the IT shares. तो आईटी की वेटेज के जो भी शेयर्स जैसा परफॉर्म करेंगे सबका चार्ट पैटर्न बिल्कुल सेम होगा guys. Don't confuse yourself when we are talking about reality. तो रियलिटी के जो मेजर प्लेयर्स हैं वो सबके चार्ट सेम होंगे, आईटी के सबके चार्ट सेम होंगे, बैंकिंग के सबके चार्ट सेम होंगे। Getting it? So my uh, picking, my picking for the uh, sector will be of course metal sideways ही दिखाई दिया है गाइस। मेटल में uh, देखना होगा कि बाजार uh, किस करवट uh, रुख बदलता है, क्योंकि यहाँ पे अगर देखें तो एक रेंज में मेटल इंडेक्स बहुत टाइम से काम कर रहा है। ये रेंज का ब्रेकआउट होना बहुत जरूरी है। हालांकि सपोर्ट लेता दिखाई दे रहा है मेटल भी 5400 के आसपास में मेटल इंडेक्स, और यहाँ से अगर ये सपोर्ट ले लेता है तो फिर हम 6000 की तरफ बढ़ते हैं, 6000 के ऊपर ही हम इसको ब्रेकआउट में देखने को मिलेंगे। बट अगर मान लीजिए सरकार का रुझान ऑटो सेक्टर की तरफ हो सकता है, ऑटो सेक्टर्स में खासकर सरकार की कुछ वेटेज ग्रीन एनर्जी की तरफ हो सकती है। तो यहाँ पे अगर मैं कुछ पॉइंट्स को नोट करने की कोशिश करूं कि जहां पे हम सोच सकते हैं गवर्नमेंट हमारी कहां कहां हमारे लिए हमें सरप्राइज कर सकती है, one will be real estate, यहाँ पे कुछ रिफॉर्म्स या कोई अपग्रेडेशन हो सकती है। दूसरा हमारा इंफ्रा जो गवर्नमेंट का फेवरेट है, होना ही चाहिए make in India made in India बनाने के लिए, ठीक है। और हेल्थ एंड हाइजीन के ऊपर हो सकता है, ये होता ही है कि स्पेलिंग मिस्टेक को इग्नोर कीजिएगा गाइस। और साथ में एक रहेगा सेक्टर जो हमेशा से इंपॉर्टेंट है, डिफेंस। डिफेंस में यहाँ पे जो कंपनीज आ सकती हैं वो ड्रोन की तरफ अगर हम ध्यान दें तो ड्रोन एक ऐसा एरिया हो सकता है जहां पे बहुत सरप्राइज चीजें हो सकती हैं। ये आने वाला फ्यूचर बनता है गाइस। तो real estate, infra, health and hygiene, defence, ये मेरे टॉपिक्स होने वाले हैं, इन पे मेरा ध्यान रहेगा। इन्हीं के शेयर्स में मैं आने वाले अगले पांच सालों के लिए, जी हाँ अगले पांच सालों के लिए मैं निवेश करने वाला हूं, मैं इन्हीं में से शेयर्स ढूंढने वाला हूं। बाकी तो देखेंगे सरकार किस तरह सरप्राइज करती है। सरकार के सरप्राइज के लिए हम वेलकम करते हैं, वेट कर रहे हैं डेस्परेटली इस budget का कि इस budget में क्या होने वाला है। तो गाइस मेरी आपसे उम्मीद है निफ्टी के लिए अगर आपको वॉच करना है तो निफ्टी का लेवल रहेगा 17,500 में। फिर से इस वीडियो को एंड करने से पहले आपको लेवल दे रहा हूं 17,556। This is the key level to watch for Nifty. इसके ऊपर में निफ्टी ब्रेकआउट करेगी और बढ़िया से तेजी हो सकती है गाइस। अगर निफ्टी ने अपने पुराने पैटर्न्स को फॉलो किया, पुरानी आदतों को फॉलो किया, तो पिछला जितना टाइम खराब रहा है आने वाला टाइम उतना ही अच्छा हो सकता है। बट स्पार्कलिंग होगा, बहुत ही बम्बार्डिंग होगा, ऐसा शायद नहीं होगा। बट हाँ, budget कंजर्वेटिव हो सकता है, but towards the growth of the country. तो ग्रोथ ऑफ द कंट्री के लिए कौन कौन से पिलर्स होते हैं? रोटी, कपड़ा और मकान और दुकान। इन सब चीजों का ध्यान सरकार शायद देने वाली है, तो अपने शेयर्स को इन्हीं सेक्टर्स में ढूंढने की कोशिश कीजिएगा अगर आपको ये पसंद आता है तो। गाइस वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को अगर आप चैनल पे नए हैं, और दोस्तों से शेयर करना मत भूलिएगा क्योंकि सबको हक है एक सही नॉलेज और कंक्रीट नॉलेज लेने का। दोस्तों मिलते हैं किसी और वीडियो में। Thank you so much for watching this video. Take care, bye bye, जय हिंद।